वरनिवे सरमनिय दर्ष्यनं मन्दहा सरुचिरान नाम्भुजं पूजितं सुरनरोत्त मेरमुदा धर्मनंदनमहं विचेंतये ओम अवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं स्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमहं स्री गुरुचरण कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी स्री हरी कृष्यन महराजनी जै स्री घनस्याम महराजनी जै कथा सांभलनारा बधाज भगतोने खूब हेत थी जै स्री स्वामिनारयन स्री हरी चरित्रामृत सागर पूर्चोथू तरंग नव्वानुमो चालू कथा प्रसंग स्री नगरमा भगवान स्री हरी जमवा बेठा चे भगतोनो प्रेम अने भाव अनन्त प्रकारनी वानगी विवीद प्रकारना पक्वान व्यन्जनो तयार करीने अनकूटनी जिम अरपन करिया चे जमता जमता भगवान स्री हरीना मनमा विचार आवे चे अध्भूत महराज विचार करे छे अंगरीजीना एक लेखके बो अध्भूत वात लखी छे देखाई छे ते जे बद्धाने देखाई छे पण विचारे छे ते जे कोई नथी विचार तो एनुज नाम सोध आंगरीजीना लेखक निवात छे एना सब्दो प्रमाने कवच्छू एनुज नाम सोध संसोधन रिसर्च ठेक दुनियाने नवी भेट क्यों सर्ष लख्यू नटू दादा देखाई छे ते जे बद्धाने देखाई छे पण विचारे छे ते जे कोई नथी विचार तो एनुज नाम सोध जार उपर थी एपल निचे पढ़ियू बद्धाने देखाणू वातसा ची देखाई छे ते जे बद्धाने देखाई छे जाड उपरती एपल निचे पड़ियू आ घटना बद्धाने देखानी पण विचारे छे ते जे कोई नथी विचार दो दुनियाना एक मानस ने विचार चेड़ो क्या एपल उपरती निचेच केम पड़ियू उपर केम ना गयू कईउ कारण छे सु कारण छे येनु मन एवु विचारे चेड़ू एवु विचारे चेड़ू याने फोर्स ओफ ग्रेविटी सोधिकाड़ू आ एक नियमना आधारे दुनियानी केटली मोटी बिजी सोध अने खोल थाई गई छे तमे जाणो छे आजे आकासमा सेटलेट परी रहा छे आकासमा विमानों दोडी रहा छे आ बद्धानी पाछल आ न्युटन आइन्स्टाइन जेवाना संसोधनों बोव कारण भूत बन्या चे तमें जाणो छे एक एपल जेवी नानी वातमा पण आओ उंडो विचार करे तो आतली मोटी भेट मली सकती होई तो भगवान माटे जो उंडो विचार करे तो केटलू बदू मली जे दादा खाली सफर जन्ना विचारे अतलो बदू दुनिया ने आपि दिधो तो पूर्शो तम नारण नो विचार करे तो महराष्ट ना संद टुकडे जी महराज हर दे समेतो हर बे समेतो हर दे समेतो हर बे समेतो एटलू सरस्यने पद लख्यू छे तुकडे जी महराजन आप भजन मानसने जो द्रश्टी होई ने काण कणमा, खुणा-खुणामा, मानस मानसमा, सुनी चेव, स्वपाकेच, पंडी तहा समदर्सिनह, विद्या विने संपन्ने, ब्राह्मने, गवी, हस्तिनी विद्वान होई, सत्पुरुस होई, दुनियानो कोईपन मानस होई, और पसु होई, और पंखी होई, दरेकनी अंदर मारा माहराज बेठा जे कोने देखाई, जेने विचार होई, तेने, कयो विचार, आ सास्त्र माथी मलेलो विचार होई, तेने, जो, माहराज जमवा बेठा जे अदभूत विचारे जे, दुनियानो कोई मानस विचार न करी सके, एवो विचार माहराज ये करियो जे ए विचारना करना रा महराज ने तो वंदन, पन महराजना मनना विचारों ने सोधी काढ़या अने लखी काढ़या, एवा आधरंद स्वामी ने पन लाख लाख वंदन सु महराज विचारे छे जुओ रसास्वाद मा करोडो जन्मो जिवे बगाडी नाख्या छता कोई ने सान्ती नथी थाई, आनुज नाम मोह छे अने जिवने मोह ज्यारे होई छेने, त्यारे आईवी वाद समझ्यामा आउतीज नथी जियने भगवानने राजी करवा होई स्रीजी महराजना सब्दो ज्यां जियने भगवानने राजी करवा होई तेने माईक पंच विशई विग्न रूप छे सा माटे सादू जीवन संतो माटे होई छे कारण के जीवनमा त्याग ज्यारे थाई ने त्यारे जीवनमा थी भगवानमा अनुराग प्रगटे छे संसारनी वितम्बनावमा संसारना पदार्थोमा संसारना व्यक्तियोमा बोव अटवायलो मानस भगवानने भजी सके रदैथी भगवानने चाही सके यह अघरी वाद छे होई सके कोई अपवाद करोडो मा कोईक केवी अधभूत वाद छे बोलो जेने भगवानने राजी करवा छे तेना माटे माईक पंच विशे विखन रूप छे हवे आपड़े बद्धा माईक पंच विशे ने चाहना राची है सारी गाडी सारा बंगला सारा कपड़ा सारू भोजन बोलो जमवा बेशे सादू जम एक सारू जम यह बोलो बोलो गंश्याम दादा राजी राजी सही है जो आवाद माँ प्रेक्टिकल वाद छेन दादा है ने तो दादा अगरी छे का आतो अपड़े वात करिये छी बाके जमवा बेशी है और एक बाजू खीचड़ी यह एक बाजू आइस्क्रीम होई जोरदार बराबर का बज्या होई तो सु लेशे लोको आ कथा हमबलनार करनारे लेशे साधू जीवबा महराजने जमडवा माटे आएवा महराजे कयू के आ रामजी आएवा छेने यहने लई जाओने अंदर यहने के जमाडव महराजे परीच यह आएपो क्या आपणा निस्कोड़ा अंद पूर्वास्त्रमनु नाम लालजी सुथार इए लालजी सुथार ना दिकरा अछे सुना मेनू रामजी आ रामजी ने जमाडवी दो यहले जीवबा पर अंदर लेए गया महराजे परीच यह आएपो कोना दिकरा निस्कूला अंद स्वामी ना अकले महिमा तो केटलो बद तो थाईने क्या निस्कूला अंद स्वामी क्या स्री जी महराज क्या जीवबा अने क्या रामजी बई जीवबा ये थाली उपर बेठेला रामजी नी थाली मात त्रण रोटला मुक्या रामजी जमी लिदू उभा थया थोड़ी वार मात विना जमी लिदू बहु जल्दी महराज पासे आयेवा, जिवुबापन आयेवा, रामजी पन आयेवा वात सांबल जो हåँ, सांबल वाँ जेवीच 1973 क्या आपने भूल करिये जी? महराजी किदु बुव व्यला जमीली दु जमाड़ी दीदा, आ महराज जमाड़ी दीदा पण महराज सुँपन सिहना खरेकर सिहन छे हाँ जिवा बाप छेने ये वाजा दिकरा छे एतले सुँ क्या आव मागो छो महराज आराम जी ने जमाडवानी आगनात में करी एतले रस्वडा में जाजू होतू नहीं एतले में उपर बाजरानों रोटलो मुग्यो बराबर में त्रों इनलामुग्या उपर सार्व हतों के नों हतों गहु नो महराज ना समयमा उत्तम भोजंग घहु गणातों में माना वे सारा प्रसंगना दिवसोय त्यारे गहुनी रसोय थोदी गहुनो रोटलो उपर मुख्यो वच्चे में बाजरानो रोटलो राख्यो और निच्चे में जुवारनो रोटलो मुख्यो जीवबाई परिक्साज करीली दियम समझोने पन महराज आ मुमुक्सु केवा केवाई सारु धान्य, सारु भोजन उपर्नो हतु एनाजेमा साउथी निच्चे मुकेलो जुवारनो रोटलो हतो एटलो रोटलो जमिन उभाथे गयान चलू करीली दू महराज निच्कुलांद स्वमिना जीवनमा जेवो वैराज्य ताना वनाती वनायेलो छेने एवोज वैराज्य रामजी मा देखाई छे स्रीजी महराज बोल्या कि बाद तमे बोलाचुन सिही ना सिही तो आ सिही जेवा थवान एज रामजी पाचलती साधू थाई गोविन्दान स्वमि नाम पड़े और एज गोविन्दान स्वमि सारंगपूर मा अनुमांजी महराज नी प्रतिष्ठा करवानों समय आवे गोपालांजी स्वमि अनुमांजी महराज पधराईवा प्रतिष्ठा नी आर्ती कोण करे अन्तियार गोपालान स्वामी आम चारे बाजु नजर नाखी स्वामी तो भगवान जिवा हता ने गोपालान स्वामी पड़ तम्नेने मने सिखवाडवा माते जुओ कि हनुमान जी एतले नेश्ठिक ब्रह्मचारी नेश्ठिक ब्रह्मचारी एनी आर्ति कोण करी सके एवु स्वामे तत्व जोईए इयमा प्रान पुरी सके गुपड़ान स्वमी एस्वरिये तो मुके दिदू स्वामी समर्थ हता पन स्वामी ने आपणने सिखवाड वूतू चारे बाजू नजर करी नाना साधू ने जोया हां अगल बोले आओ आओ साधू पन स्वामी नाना तमारे आर्ति करवानी छे सारंग पुर्णा नमंजी महराज नी प्रतिष्ठानी आर्ति गोविंद स्वमी पासे करावी बोलो कारण सु, रसास वाद तो आपणे एक कही है morning महराज एम कहैचे रसास वाद मा जीवे करोडो जनमो बगारी नाक्या यह अपणे एक गोविंद स्वमी ने वाज सांबल एती, बड़ब लुन ऐ गोविंद लुन लुन ने स्वमी जुदा आजे जे वाद सांबल ये गोविंदा नंस्वामी पाचा जुदा केवानू सुँ जेने भगवानने भजवा जे ये बद्धा जीवोया आटलूतो करवुद जुए सारी वस्तु थी दूर रेवु जे सारी वस्तु छे ठाकोर जिनी छे आपड़ी नथी वैभवी विलासी जीवन वालो भगवान सुदि पोची सके शक्य नथी चेतन्य महाप्रभु येमना जीवनमा नुद्धायलो प्रसंग छे येमने भगवाननी दिख्सालेवा माटे साधू बनवा माटे रदयमा बहु निष्ठा आतिक मारे साधू थवू छे भगवाननो रस्तो लेवो छे महापुरुस नो संग करवा माटे येवा एकांतिक सत्पुरुस पासे जेन प्रार्थना करी अपमने दिख्सा आपो इतिहसमा नाम छे सद्गुरुनू चेतन्य महाप्रभु दिख्सा लेवा माटे अधिरा बनी गया त्यारे येमना गुरु ये परिक्षा करी कि तारे एक परिक्षा आपफी पड़से सुन सामेबेसी जा येने बेसारी येमना मोढामा जीभु पर साकर्नो गांगडो मुक्यो तारे कई बोलुवानू न थी जीभु पर मुकेलो साकर्नो गांगडो गणी वार्थ थै छता ओगल्यो ज नई बाकी साकर्नो स्वभाव औने जीभुनो स्वभाव गली वस्तुनो स्वभाव जेवो छे गड़ी वस्तु तमारी जीभूपर आवेन एटले ओटोमेटिक ओगली नी पानी छुटवा मड़े दादा 32 कोठे दिवा थाई जै आपड़ा सरीर ना एक एक लोईना बुंद साकर्ती केवा खेचाई छे तमें बदा जानो छो चेतन्य महा प्रभुनी जीभूपर मुकेलो साकर्नो गांगडो ओगलो जनाई एमना गुरु या द्रस्य जोयू माथाव पर हाथ मुक्यो अने कई बेटा तने चेतन्य हे बेटा तने दिख्षा मली गई बस अलेतु भगवान्नू नाम ले जे हरे राम, हरे राम, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण आ मंत्र तु गाजे और बिजाने गवराव जे तारू तो कल्यान थसू थाई गयू पन तारा सम्मंध्य करिने अनंत जीवोना पन कल्यान थसे साकर ने लाडवा, खावा, वाड़ा गणा बदा दिक्सा लईने पन जी आटा हमारे जे एटले मंदीर नी प्रसाधिनों महिमा न थी येवो न थी पन गणिवार में किदू होतु उनके प्रसाधिनों महिमा रे पची मंदीर नों महिमा जतो रे, भगवान नों महिमा जतो रे आपणे साधन्य भूली जहिये छिये, साधन्य साध्य बनाविदी छिये, आ मोटी भूल छिये आ पंच विशय छिये, वचनामरूत प्रथमनु बत्रिस्मू, थोड़ी चोखवाट एटला माटे करू छू महराज एम बोल्या कि गम्मे तेवो भगवान नो भक्त होई तेणे पंच विशय विनातों चालतूज नथी, सब्दस परसर रूप रसने गंध जोसेज, खावा पिवानू जोसेज, ओढवा पेरवानू जोसेज, आमे साधू छे तो एमारे सारा मकान, आमे कै ठंडी मा बार रही नसी सक्वाना, पड़ आपने आवूद जोईए, बराबर, जरूरियात, आवस्यक्ता अने आसकती, आप बन्ने वच्चे नी भेधरेखा उलक्वी जरूरी इचे, आपनने भगवाने सरीर आइपूछे, तेमा कै खावानू तो जोसेजने, क्या नहीं जोईए, दाद एमा पन कोई रोग होई, रोग मा कै नड़तु होई, डाइबिटीस होई, अने पछी इलाडवा खाई, ते नड़े छे बराबर, ये जुदी वस्तु छे, आवस्यक्ता जुदी वाद छे न आसकती जुदी वाद छे, भगवान नो भगता आवस्यक्ता ना बेज उपर जी कि या कथा आरी भगत सुदी ना पहुची सके, पड़ा साधन जे, एज साध्य बनी जाए, आवुद जोए, अतलूद जोए, आना वगर चालेद नहीं, आम तो चालेद नहीं, अत्ती सही जारे ए प्रधान बनी जाए, ये आसकती मानस ने खलास करी ना खेचे, चालो आवे, महराज्ये वाद करे छे, भगवान ना भगत ने मुट्टा मुटू बंधन के नू छे, मोह को अन्तन आवे कबू, कबू न भजे हरिते, मोह को मारग छोड़ दे तब होय हरिसे ने, मोह को अन्तन आवे कबू, आनुजना मोह, मोहनो अन्त क्यारे आवतो नथी, मोह होय, त्या सुधी क्यारे भगवान नू भजन थवानू नथी, जो मोहनो मारग छोड़ी देवामा आवे, तोज भगवान मा स्नेथ थाई सके, भगवान शिवाई नी जिटली वस्तुनू चिंतन थाई छे, ये बद्धो मोह छे, डेफिनेशन ओप मोह, भगवान शिवाई बद्धी वस्तुनू चिंतन थाई छे, ये सुचे, मोह छे, अने मोह, जम्पूरी मा अने लक्चोरासी मा जीवने दुखी करनार छे, तुली सिदास जी महराजियम कहे छे, मोह सकल व्याद्धिन कर मूला, बद्धी उपाधिनू कारण, मानसना रदिमा पड़ेलो मोह छे, मोह एटले सु, गईकाले आपने थोड़ू सांबलता हाता, में तमने होमवर काईपू हतु, आसक्तिने समझवी अघरी छे, पण हजी आसक्ति तमे समझी सक्षो, पण आसक्ति पच्छी पण मोह ने समझवो अघरो छे, पण्च विशैनी आसक्ति थक्ति जेनों जन्म छे, येनू जनाम मोह, दिकराने कॉम्पीटर में आसक्ति छे देखा से, पत्ति नेके पत्ति ने, पिता नेके माता ने, पुत्र नेके पुत्री ने, कोईक जीगेख खेचान छे, खोटी जीगेक, शाची जीगेख देखा से, बराबत या सकती देखा से पर मोह नहीं देखाई मोह एट लेशू सामड़ो वचनामरूद गडपूर मध्यनू पेल्लू मोह नू वचनामरूद छे आवी सरस्वाद तमें जो समझी लेशूने तो गणी बधी जिवननी आटी घुटी उकली जाई विवातों छे मधी बिजाने समझाव माटे नथिया बधी वातों आपणे समझवा माटे जिवन प्रयत्न करू महरामा केटलो मोह छे ये मोह ने छोडू ज्यारे एने गमतों विशे होई तेमा चित्त तनातु होई अने संत तथा गूरू तथा पोताना इष्टदेव जे भगवान ते जो निसेध करे तो ते उपर नीश चड़े तेनो द्रोह थाई पन तेनो वचन मनाई नहीं येवू जेना अंतरमा वर्ततु होई तेने मोह कहिए अजे भाई समझानू तमने सांबलो फरिवार वाचू छो ध्यानती सांबल जो एक एक सब्दास्त जी महरादना श्री मुख माची प्रगट थेला सब्दो छे ज्यारे एने एतले जीवने कोई पन व्यक्ति ने बराबर खाली जग्या व्यक्ति ने कोई पन व्यक्ति पिता पुत्र पत्नीम स्वामी के सेवक ज्यारे जीवने गमतो विशे होई तेमा चित तनातु होई चित केमा तनाई दादा अन गमतामा तनाई गमतो विशे होई ने चित तनातु होई औने संत तथा गुरू तथा पोताना इस्ट देव ते जो निसेद करे तो ते उपर रिष चड़े त्यनों द्रोह थाई त्यनों वचन मनाई नहीं बोलो येवु जेना अंतरमा वर्त तु होई त्यने मोह कहिए स्रीजी महाराजा पृत्विव पर प्रगट हता त्यारे पन स्रीजी महाराजने भगवान जानना रहता ते पन स्रीजी महाराजनी बधिवात नथी मानी सक्या स्रीजी महाराजनी दादा खाचर जेवी सेवा जने करी येवा जिवा खाचर દादा ખાચર કરતા પણ સવાઈ સેવા મહરાજ ની કરેલી એ જિવા ખાચર સ્રિજી મહરાજનું માથુક આપફા તયાર થયા કરણ સું થળું બોલો થળું માન તો ખરુ પટે બદ્દા અંતા સ્તરુ કરતા આગળનું અંતા સ્તરુ છેનું નામ સો છે મહ એટલે સું મહારાજ કિદુને સાગર ની વાત આપણે ગઈકાલે સાંબલી પંચ વિશેની આસતી છે માતી મહ દો ખોટુ આત્લો બદો માનસ એને સુંકે વાય અજાઈ જાઈજે પોતાની વાત માવી જાઈજે આપડા સાસત્રોમાં બહુત સરસ્ત લખ્યું આત્લી વસ્તુ સમજવા સમજ્યા પછે તમને મોહો તત્વા આત્લા તત્વો ભેગા થાય એમાંથી કોણ જનમે છે મોહ જીવા ખાચરને માન તો હતુંજ પણ એમાન એક્સિમ પો જેના અનંત એસવર્ય જોયા છે તો પણ એસમજી નહ સક્યા વીચારતલે મહાભારતમી અંદર કેહવાયું બોં અધભૂત વાત છેયા ધુતરાષ્ટ મહનું સોરૂપ છે કોણ સો કવરવને જેણે જન્માયપાને એ પિતા મહં બની સકે દુર્યોદન અભિમાનું સોરૂપ છે પણ ધુતરાષ્ટો કોનું સોરૂપ છે મહુનું સોરૂપ આતલુ મટુ મહાભારત પૂરુ થઈ જાઈ સોએ સોકવ્રો મરી જાઈ પાંડવો કેપલા ડાયા જે રાજ્યનો અધિકાર કેદા મોટા ભાય તમારા જેઓ દુષ્ટા આદ દુણ્યામાં કોઈ દ્યખાતો નથી આંજાલી લાકડી સમાન આ અવસ્થામાં તમને દીકરા કરતા સવાયા સાચવનારા પાંડવો એનું તમે આતલું અહીત કરો છો અને પાચા એના હતના રોટલા તમે ખાઈ સકો છો તમારા કરતા અગનાની તમારા કરતા મૂડ આત દુન્યામાં બિજો કોઈ નથી કોનું સોરૂપ છેયા? ધૃતરાષ્ટને દેખાતુ દ્નોતુ જેને હાવ દેખાતુ બંથઈ જાએ એને સો કેવાઈ બોલો થળું? એટલ માટે આપણે ત્યાં સાસ્તરમાં ત્રણ પ્રણ પ્રકારના આંધલા છે જો તમે સામે સામે બોલોસે બદ્દુ ભૂલી જાઈ છે એને બદ્દુ દેખાતું બંધ થઈ જાઈ છે પણ તેમ છતા સાસ્તર માલા ક્યું એ અભીમાન્તે આંદ્લો બનેલો એનો પણ મદ જ્યારે ઉતરી જાઈ છે ત્યારે એને પણ દેખાઈ છે પણ એક નાગ જેને કરડે છે એને કડવો લિંડો પણ મિઠો લાગે છે એમ માયાની ગાધ નિદ્રા માજે ઉંગી ગયો છે આ ઉંગ્તો માણસો એને પછી કસુ દેખાય એને કએ ખબર પડે માયને ગાળ નિદ્રા માજે ઉંગી ગયો છે એને દુખ લાગે ભગવાન વ્યાશેમ કહે છે અસત્યમાં સત્યની ભાંતી એનુજ ના મોહ આ સંસાર સત્ય છે પણ આપણને કયો લાગે છે સત્ય લાગે છે આનુજ ના મોહ સંસાર દુખુરૂપ છે આપણને કયો લાગે છે સુખુરુત આનુજ ના મોહ પિલિવાદ છે ને કેક યુવાન એક વડિલને આમંત્રના પાયો દાદા મારા લગણ છે આપત્રિકા છે આઓ જો આ સીરવાદ આપજો દાદા કે દીકરા મારુ માનિશ હાં આ દરિયો ડખળવા જેઓ નથી રેવાદે અમે અમાર મારુવા દોયે અગુરુ છે આ વસ્તુ સમઝવી મોને સમઝવોજ અગુરુ છે કેવાનું સું મોહ વ્યાપેને એને પ તુકમા પંજ વીશીને આસક્તી માંથી કામ ક્રોદ લોગ વીગીરે સ્તીની આસક્તી જને એમાંથી કામ જને અજીશ્તી ની આસક્તી માંથી પાછો વલી શકે કામ થી પાછો વલી શકે પણી કામ જારે મોહ બની જાઈ છેને દની આસક્તી થી માંશને માન જનમે અભિમાન જનમે પણે અભિમાન માંથી પછી મોહ જનમે દની આસક્તી થી જને ટાળવા પડશે યંપુરી અને લક ચોરાશી ના બધધા દુખનું કારણા મોહ છે તુલી દાશજ જી માહરાજ પણ જે મોહ સકલવ્ય ધીનકર મુલા કેટલુ સાસત્રોમાં લખ્યું છે ગીતાજી કહે પતણના કેટલા મારગ છે મ પુંશહ સંગશ તેશુપ જાયતે સંગાજ સંજાયતે કામાં કામાત ક્રોધોભી જાયતે ક્રોધાજ ભવતી સંમોહા સમૃતી વિભ્રમાહ એકવાર મોહ જનમીગાયતે પૂરુ પૂરુ ને મોહ થાયતે સમૃતી વિભ્રમ થાય વચનામૃતુમાં સ્રજી માહરજે સું કયું જુઓ મધ્યનું પેલું વચનામૃતે બે ચાર લાયન વાચું છુ છુ તેજ છે મહથવાનું કારણ પંચ વિશય છે એલે પંચ વિશેની આસક્તી થાય એ વધતી જાયતે તેલે મહથઈ જાય મનમાં વિભ્રાંતી થાય છે પતી આ કરવાયુગ્ય અને આ કરવાયુગ્ય નથી એવો વિવેકપણ રહેતો નથી હજીયા મહને સમજ્વવે તો એક લાયન વાચું છુ કોઈને દુખ લાગે તો મારાવપર રાજી ઇરે જો આ સાસ્ત્રની વાતો વાચું છુ એટલે ગુણાત્યાનંદ સમી કહે મુક્તાનંદ સમી જેવા સાધુમાં હેત આની તો બો જાજી વાત કરુને એગ જેટ આ સબ્દ સાચા છે મુક્તાનંદ સમી જેવા સાધું હોય કલ્યાન સાજે ગણોતે તુકમા હલકા હલકું નરકમા લઈ જાયવું દુખાપેવું અપાર દુખાપેવું તો પનેમાં બોલો હમજાઈ કયું હવે હવે લગ્બક ગામે સપર્ટ તે કયું હસે શ્રી હરી વીચારે છે માહરાજ જમવા બેઠે નલે તે 500 મી લખે છે હવે માહરાજ સું વીચારે છે હે બીજો વીચાર કરે છે સાંબળ જો આ એક વીચાર પૂરો થયો દુકમ માહરાજ્યા વીચાર સું કરો આવીરી તે માહરાજ વીચારતા વીચારતા પાછા વીચારે છે જોઠુ સુખ જાની ને ને વગોવ્યુ મુકતાનંદા મનાતમ સંગા મોહ્યું સ્વમે સબ્દ વાપરો કયો સબ્દ મોહ્યું મને મોહ જાગ્યો છે પણ કેમાં ભગવાનમાં મને મોહથયો છે પ કરેલુવા જગત એમાં આપણે રોજ મોહપા મેજે મેરે જન કહાવત જેતે તાકુદીં મે દેખાઈ તે જે મારા આ અને અભાવ આવ્યા સિવાઈ મોહ ટળસે પાણ નહી મોહે જીવની સાથે ઘણી મિત્રતા કરીલી દી છે તે જીવ આપ મોહસુદી પોચી ગેલો જીવ એને પોતાનુત સાચુ લાગે આખી દુન્યા મોહે વાતે સ્વહારી સકે નઈ આખી બતાવે છતા મારા સિવાઈ બીજો કોઈ મોહને ટાલી સકે તેમ નથી મારામાં લેસમાત્રપણ મોહનથી એવા હીજે નિરમોહી હી એજ મોહને કાપી સકે ટાલી સકે જે મોહમાં પોતિતેજ પડેલો હોય એવજાના મોહને आ मंदिर ना बे थांबला छे दादा, आ थांबले एक मानस बांधियो होई, आने सामेन थांबले बिजो बांधियो होई, बन्ने का बिजने प्रारत ना करे मने छोड़ाओ, मने छोड़ाओ तो कोई छोड़ाओी सके, बांधेला ने छोड़ाओ माटे एकत सरत जरूरी छे, छोड़ाव नारो छुट्टो हो जो ये, राच्साची के खोटी, अजय भगद, राच्साची, डूपताने बचाव माट एक सरत छे, सुन, कि बचावनार पोते डूपतो ना, पन बे डूपता हो ये तो, डूपतो मानस तो टात्योत जाले, तो बे वधार डू बे उल्टाना सुन, कि बचाव माट एक सरत छे, जे बचावनार पोते डूपतो ना, पन बे डूपतो ये, उंगता मानस तो जगाडवान एक सरत छे, जे जाग, बोलो, अमारा संतो मा घणा के, स्वामी मने काले वेलो जगाड जो, पेला स्वामी हाम में जे, बई मारू काम, कि ये, मारी तयारी करतो होई, ये उंगण सिनव हो जोई है, अच्छाची ने, सिंपल लोजिक समझी गया ने, ये मोह माथी छोड़ावान एक सरत छे, कि छोड़ावनार मोह थी छुटो हो जोई है, महाराज एतला माटे विचार करे चे, अमे निर्मोही ची, अमे जो नई समझावे त बवात बतावी ने तेने समझावा कोशिस करे, पन जीवने तेनी एक ताकनी जेतली पन असर थती नथी, औरे मारीज वात लईने अनेक रिते मारू अनुकरण करे, तो पन सामा वालाना जीव माँ क्यारे ते वाच चोड़ती नथी, जीव मने जीवनू जीवन माने छे, ए तो ते संतनु वचन सामाना रदैमा प्रवेश करे छे। करोड रूपयानी वाद छे। करोड रूपयानी वाद छे। बद्धा ध्यानमा राग जो। ये बिजाने समझावा निकला छे ना माटे। गणी वार में काले कईूने। माता पिता छोकरा उपर प्रेसर ये तलू बधू करे। के छोकराने थोड़ो गणो भाव हो ये पन तुटी जाई। पछी माबापनी वाद हाची होई तो पन हाची लागे। कदाच छोकरा खोटू करे छे, तीवी उपर वधार बेशे चे, कॉम्पीटो पर वधार बेशे चे, तो पन तमे तमारो मगज, कावबार जतोरे, कंट्रोल बार जतोरे, एटलो गुष्चो करें जो बोलशो, तो तमारी साची वाद नी पन अस्सर साची थसे। जो सांबलो जीव साधुने संपूर्ण त्यागी और निर्दम भी चोक्कस रूपमा मनमा माने तो ते संतनु वचन सामार ना रदयमा प्रवेश करे छे एवा निर्दोस मान्या सिवाई क्यारे ते संतनु वचन मान्यमा आउतु नथी अरे वचनामर रुतमा तो महराज यम कहे छे साधुने निसका मी जानेने रदय थी तेर कूतरा जे वो कामी होई तो पन निसका मी ओटोमेटिक थाइ जाए जानवानो अतलो मोटो भाइदो जे अरी भगत यम थाई जाईने रदय थी ऑहा हा आकेवा सारा साधूजे अतलुथ थैजाए ने निश्कुलां श्वामे केंनू कल्यान थैजे वानु केसे आसंत तो बहुं सारारे खरा कल्यान ना कर नारारे थादै थी के वुजोह यहा Después आतली वात्मा तो आत्यांती कल्यान छे नाभी माथी निकली जाए आहा अपड़ा साधू केवा सारा आनिसकाम स्वामी केवु तौप करेचे केटली सेवा करेचे महरादने राजी करवानों केवु तान चे आश्रिजी स्वामी भगवाननी मुर्तिने धारिन केवा किर्तनों गाई चे आमार न्यालकरण भगत, भगत नाना छे, पन भगत नी सम्झाण, भगत नी सेवा कितली मोटी, उन जोवचू, अमें बद्धा संतो ये नोटिस कर्यू, छेला लगबग, अधी त्रण वरस न अनुबव, अधी त्रण वरस मा भगत ने, सवारे के सांजे, एक दिवस पन आरती मा चूक न थी पड़ी बोलो, नानी वाद के वाई, अजे भगत, बिमार होई, साजा होई, साजा ना हो, एक दिवस चूक नहीं बोलो, आश्चरिय के वाई हाँ आतो, बाकी गाफले आवी जाई, आपने मधाई, जो जोनारा होई ने, रदेथी जारे मधाई ने, क्या साधू केवा, आहरी भगतो केवा, अमारा गंशयाम दादा छे, भिकु दादा छे, आ उमर छे, संतो साते रेवानू, अखंड कथा वारता योग, सवार्थी, सांसुदी, भिजी कोई वात अज, तो मैं गम्यत्यार में मंधिर माविन बेशें, दादा उपर बेठा होई, मन्तवय ने जवात करता होई, कथा नी जवात करता होई, इस रमूज करता होई ने, तो इस कथा माधिके गोतिन रमूज करे, के काल अवे, निलकंटवरेने क्या पोचाड़ से, तो घंचियाम दादा के इतो स्वामी जागे तो पोचाड़ेन पाचालो, नगर पाचा स्री जी स्वामी आवी जे, मनी रमूज होई पाची, वो मजानी रमूज छे, आपन नेम लागेनू जीवन, जे मिरा बायनू जीवन गोपाल ब जमतार रिया, त्या सुधि आवो विचार करता रिया, थाल जमी ने तुरूपत थया, हाथ दोया, मुख कमल धोईने सारो मुखवास लिदो, चोकमा केलना स्तंभर उपावी ने बगीचो करियो हतो, रंगोली पुरावी ने चोक करिया हता, डिप प्रगतावी ने धूप क प्रथम स्रीहरी नी पुजा करी, संतो नी पुजा करी, बधा दर्बारों पन जेने जेम घटे तेरी ते योग्यता प्रमाने बेसी गया, दर्बारों ने पन स्रीहरी ना पार्सदो गणिया अने तेमनी पुजा करी, इती स्री सहजानंद स्वामी शिष्य, सिद्धानंद म महराजनी जय स्रीपतिम स्रीधरम